Hi everyone, competitive examination की तैयारी कर रहे हो और एक सबसे बड़ा पेन पॉइंट इस समय आपको फील हो रहा होगा और वो है रिवीजन। आप बोलेंगे बिल्कुल सही बात है भैया, रिवीजन सबसे ज्यादा जरूरी है, लेकिन इसकी हकीकत यह भी है कि ये हो नहीं पा रहा है। सारे टॉपर्स से जब हम बात करते हैं तो वो हमें सजेशन देते हैं कि जितना ज्यादा हो सके रिवाइज करें। टीचर्स भी, अ, टेन टाइम्स ट्वेंटी टाइम्स रिवीजन की सलाह देते हैं। मैं खुद भी कहता हूं कि कम से कम बीस पच्चीस बार आपका रिवीजन होना चाहिए, लेकिन ये कैसे होगा? क्योंकि आपकी जो अभी हालत है, आप रिवाइज करते हैं तो प्रैक्टिस छूट जाती है, प्रैक्टिस करते हैं रिवीजन छूट जाता है। कुछ बच्चे इस पॉइंट ऑफ टाइम पर तो अपना सिलेबस ही कंप्लीट करने में लगे हैं, कुछ मॉक टेस्ट में लगे हैं। तो इसी के चलते अब स्ट्रेस, एंजाइटी, परेशानी, ये बहुत सारी चीज़ें आपके साथ हो रही होंगी। लेकिन बच्चों, अगर किसी भी काम को इफेक्टिव तरीके से प्लान करके किया जाए तो फिर वो आसानी से किया जा सकता है। और अगर मैं आपसे कहूं कि पूरी Physics आप एक दिन में रिवाइज कर सकते हैं, वो भी जस्ट आधे घंटे से पैंतालीस मिनट में, तो आप बोलोगे तो असंभव बात है। लेकिन ऐसा कुछ भी असंभव नहीं है। एक मेहनत की जरूरत है, थोड़ी मेहनत आपको करनी होगी, थोड़ी मेहनत हमें करनी होगी, और पूरी Physics आप हर दिन रिवाइज कर सकते हो आधे घंटे से पैंतालीस मिनट में। तो बच्चों, क्या मेहनत की गई है आपके लिए, बना गई, बना दी गई है बेटा यहां पर एक Physics की Formula Sheet, चैप्टर वाइज हर एक फॉर्मूला यहां पर मेंशन किया हुआ है along with their respective diagram, so that better clarity यहां पर हो सके। जिस फॉर्मेट में नॉमेनक्लेचर आप लोगों ने पढ़े हैं, हमने कोशिश करी उसी फॉर्मेट में ये Formula Sheet आपके सामने रखी जाए। अगर इस Formula Sheet को आपने इफेक्टिवली यूटिलाइज कर लिया, मैं इस बात को प्रॉमिस के साथ कह सकता हूं कि आप नीट के एग्जाम के पहले पच्चीस से तीस बार पूरी Physics आप रिवाइज कर लेंगे। और Physics की एक बहुत बड़ी जो प्रॉब्लम है ना आप लोगों की, कि क्वेश्चन में पूछा कुछ और है, हमने फॉर्मूला कुछ और लगा दिया, फिर हो गई सिली मिस्टेक, नंबर चले गए हाथ से। उस गलती को भी यहां पर आप सुधार पाओगे। कैसे, एक एग्जांपल देकर बताता हूं। किसी भी मॉक टेस्ट को जब आप देते हैं, जैसे हमारी विजय परख की टेस्ट सीरीज चल रही है, हर संडे सुबह नौ बजे होती है। इस संडे को हम थर्मल Physics का मॉक टेस्ट लेने वाले हैं। अब थर्मल Physics में चार चैप्टर है, thermal properties of matter, heat transfer, kinetic theory of gases and thermodynamics. ये जो चार चैप्टर्स हैं, इसमें से लेट अस सपोज दैट आपने काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के क्वेश्चन सबसे ज्यादा गलत किए, तो काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस के सारे फॉर्मूलाज आप यहां पर आकर रिवाइज करें इस Formula Sheet से कि यार कौन-कौन से ऐसे फॉर्मूलाज हैं जिनको मैं बार-बार भूल रहा हूं, जिनमें मैं बार-बार गलतियां कर रहा हूं। तो चैप्टर वाइज मॉक टेस्ट देने से आपको यह पता चल जाता है और फिर आपको उस पर्टिकुलर चैप्टर के Formula Sheet को रिवाइज करना है।
आप हर दिन अपने लिए एक लिस्ट बना लें कि these are the number of chapters जिनके फॉर्मूलाज मैं फ्रिक्वेंटली भूल रहा हूं। कुछ बच्चों के लिए वो इलेक्ट्रोस्टैटिक्स हो सकता है, कुछ बच्चों के लिए वो ऑप्टिक्स हो सकता है, कुछ बच्चों के लिए वो ग्रेविटेशन हो सकता है। तो जिस चैप्टर के फॉर्मूला आप सबसे ज़्यादा भूलते हैं उस चैप्टर के फॉर्मूलाज को एटलीस्ट दिन में एक बार ज़रूर पढ़ ले, क्योंकि इसमें हमने चैप्टर वाइज यहां पर Formula Sheet बनाकर रखी हुई है। ठीक है, तो कहीं कोई परेशानी नहीं आने वाली। अब आप बोलेंगे कि सर ये जो Formula Sheet है ये मिलेगी कहाँ पर? तो बेटा ये Formula Sheet आपको मिलने वाली है मेरे telegram channel पर, जिसका नाम है माही सर। आप टेलीग्राम पर जाकर सर्च करेंगे माही सर तो आपको मिल जाएगा। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं telegram channel का लिंक अवेलेबल करवा रहा हूं। अब मुझे नहीं लगता कि रिवीजन आपकी प्रॉब्लम होनी चाहिए, या एक दिन में अगर पूरा Physics रिवाइज करना हो तो हम कैसे करेंगे, कहां से करेंगे या क्या करेंगे। I can understand ये आपका समय जो है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो मैं यहाँ पर आपको ये भी नहीं कह सकता कि चलो, आ, तुम हर चैप्टर का फॉर्मूला लिखना शुरू करो। थोड़ी मेहनत मैंने करी है, मैंने Formula Sheet बना रखी है। अब आप इस Formula Sheet को यूज़ करें, इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों तक ज़रूर शेयर करें। हर वो बच्चा जो नीट में एक बेहतर रैंक लाना चाहता है, भारत के किसी भी कोने में अगर बैठा और वो सोचता है कि यार मैं रिवाइज प्रॉपर नहीं कर पा रहा हूं, उस तक ये वीडियो आप पहुंचा दें इस Formula Sheet की मदद से। अगर आपकी रैंक बेहतर होती है तो मुझे इससे ज़्यादा बड़ी और खुशी कोई नहीं मिल सकती। ठीक है, so wish you all the very best. आप बेहतर रिवाइज करते रहें। अगले किसी वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए love you all, all the very best, take care.